इतिहास की दिलचस्प कहानियों के लिए बेल आइकन दबाएँ और सब्सक्राइब करें Live History India.
ये है कटी घाटी, भारत के सबसे अद्भुत दरवाजों में से एक। देखने पर यकीन नहीं होगा, पर सच बात यह है कि 600 साल पहले पहाड़ काटकर इस दरवाजे का निर्माण किया गया था। ये रास्ता जाता है मध्ययुगीन भारत के सबसे महत्वपूर्ण शहरों में से एक चंदेरी की तरफ। आज मध्य प्रदेश के अशोकनगर ज़िले में स्थित चंदेरी कस्बा अपनी खूबसूरत साड़ियों के लिए मशहूर है। सोने और चांदी के ज़री से सजी चंदेरी साड़ियां यहाँ से दुनिया भर एक्सपोर्ट होती हैं। पर बहुत कम लोग जानते हैं कि चंदेरी में कुछ ऐसे शानदार स्मारक हैं जो पर्यटकों के होश उड़ा देते हैं। ये गवाह हैं उस ज़माने के जब चंदेरी भारत के सबसे महत्वपूर्ण शहरों में से एक हुआ करता था। चंदेरी के गौरवशाली इतिहास को जानने के लिए हमने बात की लेखक और इतिहासकार मुजफ्फर अंसारी से, जिन्होंने चंदेरी पर कई किताबें लिखी हैं। उन्होंने हमें बताई चंदेरी की कहानी।
पूरा शहर हमारा आप देख रहे हैं जिस तरह से, ये पहाड़ों से घिरा हुआ है और ये विंध्याचल पर्वत श्रृंखलाएं कहलाती हैं। और इसमें इसको जियोलॉजी के हिसाब से इसको इसके हिंदुस्तान की दूसरी पुरानी रेंजों में गिनती होती है इसकी, अरावली के बाद में। तो ये चारों तरफ से पहाड़ हैं, तो इसमें झरने भी हैं, झरने हैं तो उससे नदियाँ ही बन रही हैं, छोटे छोटे से नाले बने, नाले से नदियाँ ही नदियाँ बन गई। तो इसका सबसे पुराना जो बैकग्राउंड है, हमने उसको बांटा है आदि मानव से, जिसके हमको यहाँ पर बड़े पड़े हुए बहुत सारे सबूत मिले हैं, गुफाओं में, गुफाओं के आसपास में, नदियों के किनारे, खेतों में। तो इसको विशेषज्ञों ने पैलियोलिथिक के समय से इसको जोड़ा है कि यहाँ डेढ़ लाख साल पहले तक के यहाँ पर आदि मानव के इस्तेमाल किए हुए औजार, जिसको हम पाषाणकालीन हथियार बोलते हैं, वो यहाँ मिले हैं। तो एक हमारा एरा गया पैलियोलिथिक से लेकर के चालकोलिथिक तक। पैलियोलिथिक हो गया, उसमें भी तीन हिस्से हो गया, अपर मिडिल लोअर हो गया, मेसोलिथिक हो गया, नियोलिथिक हो गया, चालकोलिथिक हो गया। तो ये मान लीजिए कि कम से कम पाँच हज़ार, अगर हम मोरलेस माने तो पाँच हज़ार ईसा पूर्व तक इस इलाके में आदि मानव की ये विचरण स्थली है। और उनकी सारे तेरह साइटों में, तेरह गुफाओं में या तेरह हम रॉक शेल्टर्स कह लें, उसमें आपको उनकी चित्रकारी, उनके बनाने के जो टूल्स बनाने का जो रॉ मटेरियल है वो है, कलर बनाने के रॉ मटेरियल है वो पड़े हुए हैं। ऐसा लगता है कि इनकी दुकानें हुआ करती थी यहाँ पर। उनके टूल्स बनाने के, जिसके ऊपर घिस के टूल्स बना रहे हैं, टूल्स बनाने के भी टूल्स वहाँ पड़े हुए हैं। तो ये हमारा चालकोलिथिक के समय तक हमने इसको देखा कि ये हमको मिलता है। उसके बाद का जो हमने एरा, इसको हम ग्रंथों से या हम ये कहें धार्मिक ग्रंथों में एक चेदी महाजनपद का एक जिक्र मिलता है, जिसके राजा शिशुपाल हुआ करते थे। शिशुपाल जो थे ना, वो राजा चेद के पोते थे, ऐसा कहते हैं। उनके पिताजी का नाम दमघोष था। तो वो चेदी महाजनपद के राजा हुआ करते थे। वैदिक काल के बाद में एक, एक वैदिक काल जिसको हम बुद्धिस्ट वैदिक, वैदिक काल बोलते हैं, तो ऐसा कहते हैं कि बेतवा नदी हमारे, मेरे सीधे हाथ तरफ बेतवा नदी है, उल्टे हाथ की तरफ पहाड़ के पीछे उर्वशी नदी है, मेरे पीछे बेलन नदी है, और मेरे दक्षिण उत्तर में इस तरफ भी उर्वशी नदी है। तो चारों तरफ से बड़ा रिच है, पहाड़ियाँ हैं, फर्टाइल वैली है, नदियाँ हैं, पानी इनफ है यहाँ पर। तो ये जो है ना, पुराने जो सभ्यताएं थी ना, वो आप देखेंगे दुनिया में सबसे ज़्यादा वो नदियों के किनारे बसी हैं। हमारा शहर भी दूर नहीं है नदी से, ये बिल्कुल पास में लगी है बेतवा नदी। और बेतवा नदी हम लोग बुंदेलखंड की इसको गंगा कहते हैं, बड़ा मीठा पानी है। बाबर ने इसके बारे में लिखा है, बाबर ने अपने तुज़ुक बाबरी में लिखा है कि चंदेरी शहर जिस नदी के किनारे आबाद है उसका पानी इतना मीठा है और इतना साफ सुथरा पानी है कि जिसको देख करके तबीयत खुश हो जाती है। बाबर ने भी अपनी किताब में लिखा है। इसको पुराने ज़माने में बेतवर्ती बोलते थे, ग्रंथों में इसका नाम मिलता है। इसके बाद में तो ये जो सभ्यताएं जो बसी, तो उसमें हम कह सकते हैं क्योंकि ये नदियां पहले हाईवे हुआ करते थे, उन्हीं हाईवे के किनारे पर जो है धीरे धीरे करके शहर आबाद होने लगे। तो एक हाईवे था जिसको हम कह सकते हैं दक्षिणापथ जो है ना, दक्षिणापथ दरअसल हिंदू कुश पर्वत से सीधा आता हुआ जो पुराने शहर थे, इसमें हस्तिनापुर हो गया, दिल्ली हो गया, है ना, उसके बाद कुरुक्षेत्र हो गया, उसके मथुरा हो गया, आगरा तो था नहीं उस ज़माने वैसा, कुछ हो सकता और कुछ नाम हो उसका। उसके बाद में ग्वालियर हो गया, सोहानिया ग्वालियर, उसके बाद में नर, नरवर हुआ, नरवर के बाद में आकर के सीधा ये चंदेरी आ गया। चंदेरी से आगे जा कर के कहते हैं दो रास्ते बदलते थे, एक बजरंगगढ़ गुना होकर के उज्जैन तरफ जा रहा है और एक चंदेरी से विदिशा होकर के सांची होकर के और आगे जा कर के सारे रास्ते मिल करके वो देवगिरी और दक्षिण के लिए निकल जाया करते थे। इसका हमको मिलता है काफ़ी कुछ मिला हुआ, जैसे तुगलक हुए, इन लोगों ने कहाँ से कहाँ तक गए हैं, अलाउद्दीन खिलजी कहाँ से गया, उसका मिलता है। तो इसका जो इम्पोर्टेंस था कि ये एक ट्रेड रूट पर एक व्यापारिक मार्ग पर जो है ना अवस्थित होने की वजह से इसका बड़ा अहमियत रही। तो व्यापारी जब होते हैं तो बाज़ार भी होते हैं, बाज़ार होते हैं तो ख़रीदार भी होते हैं, ख़रीदार होते हैं तो पब्लिक भी खूब होती है। तो इसका हमको सबसे पहले हमको मिलता है, अल बरूनी ने अपनी किताब में लिखा तारीख़ हिंद में कि चंदेरी एक शहर है जो सोहानिया से इतनी फरसंग दूरी पर बसा हुआ है और एक निहायत खूबसूरत शहर है। तो ये दस एक हज़ार तीस में अल बरूनी ने चंदेरी का नाम सबसे पहले चंदेरी मेंशन किया। उसके पहले हमको शिलालेखों में और इंस्क्रिप्शन जो है ना जो मिले हैं उसमें इसका नाम हमको मिल रहा है चंद्रपुरी। लेकिन चंदेरी शब्द सबसे पहले किसी इस्तेमाल किया तो किया किसने? अल बरूनी ने अपनी महमूद गजनी के उसमें।
उत्तर से दक्षिण जाने वाला भारत का प्रमुख व्यापारी महामार्ग दक्षिणापथ पर स्थित होने के कारण इस इलाके का महत्व प्राचीन काल से ही रहा। मौर्य, गुप्त, गुज्जर प्रतिहार, कचपघात और चांदेल ऐसे कई राजवंशों ने इस इलाके को समृद्ध किया।
सातवीं और आठवीं सेंचुरी में कहते हैं कि एक मंडोर राजस्थान में एक डायनेस्टी शुरू हुई जिसका नाम था गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी। तो मंडोर से चल करके उनके कन्नौज आए, कन्नौज में उनकी कैपिटल बनी, फिर उनमें ब्रांचेस बनती गई, तो कहीं धूपकुंड में एक आ गई, ग्वालियर में आ गई, उज्जैन में आ गई। तो ये पूरा इलाका हमारा नॉर्थ इंडिया जो था ना वो सारा आ गया गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी के उसमें। 950 के लगभग में इनको कछवाहा लोगों ने इनको कहते हैं मात मात दे दी। तो जो इनके सबॉर्डिनेट्स थे, चाहे वो चंदेलास हों कहते हैं, चाहे वो कच्छप घात हों, चाहे परमाराज की भी इनके साथ में हो रही हो, ये जब इनका डाउनफॉल हुआ तो ये सारे पावर में आ गए और इन्होंने जब इसको पूरे इलाकों को संभाला तो ये बड़ा सक्सेस सक्सेस की तरफ चला गया। कच्छप घात डायनेस्टी ने तो ग्वालियर से लेकर के ये पूरे एरिया में आप अगर जाना जाएँ तो मैं कह सकता हूँ कि मध्य प्रदेश का सबसे ज़्यादा हेरिटेज का अगर कोई रिच एरिया है तो आप वो चंदेरी में बैठे हुए हैं। आप इसके 50 किलोमीटर का अगर आप ऐसे प्रकार से खींचें तो इतनी इतनी हेरिटेज प्रॉपर्टी इसके अंदर है कि अगर सरकार इसको करना चाहे ना तो पूरा हेरिटेज मतलब जो है ना इसको हम चंदेरी हेरिटेज एरिया कह सकते हैं पूरा, इतना ज़बरदस्त हो। कच्छप घातों का जब जो है ना गया तो ये इसमें नरवर में एक जो है ना चहार देव करके, जिनको कहते हैं कि ये गणपति देव चहार देव एक बड़े मशहूर वो थे, उनके कब्जे में ये एरिया आ गया। लेकिन वो ज़्यादा दिन नहीं चला और उधर से उन्होंने का गयासुद्दीन बलबन का एक दिल्ली से अब सल्तनत का आ, हमला होने लगा यहाँ, क्योंकि ये दिल्ली के आउट पोस्ट की तरह थी।
तेरहवीं शताब्दी में दिल्ली के सुल्तान बालबन के काल में चंदेरी दिल्ली सल्तनत के अधीन हुआ। दिल्ली सल्तनत का काल चंदेरी का स्वर्ण काल था, जब ये भारत के सबसे समृद्ध शहरों में से एक था।
हम ये कह सकते हैं कि सल्तनत से पहले का जो शहर है उसके बारे में सिर्फ हमें किले के बारे में मिलता है कि गुर्जर प्रतिहार जब जो है ना इस तरफ आ गए ना, तो एक हज़ार अठारह का एक इंस्क्रिप्शन मिला हमको, जिससे पता लगता है कि चंदेरी में एक कीर्तिपाल के नाम के एक राजा थे जो गुर्जर प्रतिहार के थे, जिन्होंने ये चंदेरी में किला बनाया। बस इससे ज़्यादा जब किला बना है तो शहर तो रहा होगा, तो शहर है तो उसकी कोई इतनी ज़्यादा हमको डिटेल नहीं मिली है कि हम ये कह सकें। बाकी ये है कि आसपास एक कदवाया जगह है, इस तरफ एक पुराना शहर है, वहाँ पे चंदेरी के राजाओं का बूढ़ी चंदेरी है, वहाँ पता लगता है। इधर देवगढ़ है, आसपास पता लगता है, लेकिन उसमें इतना डिटेल नहीं मिल रहा है हमको कि ये कह सके कि इतना बड़ा शहर था, इतने ट्रेडर्स रहते थे। ये ये तो हमको जब जो है सल्तनत काल जब शुरू हुआ तो सबसे पहले यहाँ पर बारह सौ बावन, ट्वेल्व फिफ्टी टू में स्लेव डायनेस्टी गुलाम वंश के गयासुद्दीन बलबन सबसे पहले यहाँ आए नासिरुद्दीन के ऑर्डर से। जब वो इस तरफ आए तो उन्होंने वही नरवर, क्योंकि वो वही रास्ता है, ग्वालियर आए, ग्वालियर जीता, नरवर जीता, नरवर से चंदेरी आ गए, और चंदेरी के बाद में इस तरफ नीचे धार और उज्जैन ये होता था इनका। उसको जब जीत लिया, इनका अपना एक गवर्नर यहाँ पर आ गया। अब जब ये लोग आ गए तो फिर दिल्ली सल्तनत की नज़रें इस तरफ रहीं कि ये तो सेंट्रल इंडिया में है और एक बड़ा इम्पोर्टेंट टाउन है, इसके लिए कुछ करना भी चाहिए। बारह सौ छियानवे में, जब बारह सौ छियासी में ये गयासुद्दीन बलबन ख़त्म हो गए तो खिलजी डायनेस्टी शुरू हुई दिल्ली में। अभी हम दिल्ली की बात कर रहे हैं, तो दिल्ली के जलालुद्दीन खिलजी के भतीजे थे अलाउद्दीन खिलजी, वो किसी वजह से दिल्ली से नाराज़ होकर इस तरफ आ गए, तो उन्होंने अपना खूब इस इलाकों को लूटा भी, जीता भी, सब किया और देवगिरी तक आगे नीचे तक चले गए। तब यह आके पता लग रहा है कि वो लिख रहे हैं कि चंदेरी किस तरह का शहर है। अब हमको लिखना मिलना मिल रहा है कि वो ख़त लिख रहे हैं जलालुद्दीन खिलजी को कि मैं एक चंदेरी के आसपास बहुत सारे राजा आबाद हैं और मैं उनकी उनको गारतगिरी करने में लगा हुआ हूँ और मैं आपसे दूर हूँ और नाराज़ मत होना, इस तरह की ख़त व किताबत होने लगी। फिर जब ये इनका अलाउद्दीन खिलजी का भी समय चला गया, तब तुगलक आए। तो तुगलक आए तो देवगिरी की तरफ जब जा रहे हैं वो, तो ये ये इसी शहर से निकल रहे हैं। उनके साथ में इब्ने बतूता भी थे। इब्ने बतूता ने अपने हिंदुस्तान की यात्रा की जो किताब है उनकी, उन्होंने उसमें बड़ा अच्छा लिखा। वो लिखते हैं, मैं अभी जिस शहर में खड़ा हूँ वो हिंदुस्तान के बड़े शहरों में से एक है। अब इसकी अहमियत पता लगने लगी और ज़्यादा। हिंदुस्तान के शहरों, बड़े शहरों में शुमार है इसका। और इसके बाज़ारों में, ये बाज़ार नहीं लिख रहा है, ये लिख रहा है इसके बाज़ारों में इतनी भीड़ होती है कि आसानी से निकल नहीं सकते आप। और फिर लिखते हैं वो कि यहाँ पर एक आज़म मलिक करके एक जना यहाँ गवर्नर रहते हैं और जिनको शुक्रवार के अलावा किसी और दिन नहीं देखा जा सकता, और हमेशा विद्वानों के बीच में बैठ करके सिर्फ धर्म के ऊपर जो है ना अपनी बात किया करते हैं, ये बड़े मशहूर। तो ये चौदहवीं सदी हो गई।
थर्टीन फोर्टी वन से थर्टीन फोर्टी टू के बीच की बात है ये।
चंदेरी की पहचान यहाँ पर बनने वाले वस्त्रों की शुरुआत भी दिल्ली सल्तनत के दौर में हुई।
चंदेरी का जो वस्त्र उद्योग है, साड़ियाँ तो बहुत बाद में आई हैं इसमें, वस्त्र उद्योग को हम कह सकते हैं, ये एक्चुअल में ये शुरू हुआ अलाउद्दीन खिलजी के ज़माने में। और इसका एक रेफरेंस हम लोगों को मिलता है कि एक गौड़ डायनेस्टी में जो बंगाल और बिहार के आसपास हुआ करती थी, एक लखनावती एक शहर था। लखनावती से एक ग्रुप जो है ना, चंदेरी में एक संत रहा करते थे जिनका नाम था मौलाना वजीहुद्दीन यूसुफ मखदूम शाह विलायत रहमतुल्लाह अलैह। उनके फॉलोवर होने के लिए यहाँ आए थे। तो वो चूँकि बंगाल उस ज़माने में दस्तकारी के लिए बड़े मशहूर था, आज भी बंगाल की साड़ियाँ बड़ी तात की और ये साड़ियाँ मशहूर हैं, ढकाई मलमल। तो उसमें जो जो ग्रुप था उसमें बहुत सारे बुनकर थे। सो ये 1304 में 1304 में चंदेरी आए। कुछ लोग फॉलोवर हो गए यहाँ पर और कुछ लोग फॉलोवर होकर के यहाँ से वापस चले गए। एक यहाँ पर जो है ना अलाउद्दीन खिलजी की तरफ से एक जो है ना एक गवर्नर था, इसका नाम था मलिक तमर सुल्तानी पहलवान ईरान, इसका पूरा नाम और टाइटल के साथ था। इसने देखा कि संत के पास बड़ी भीड़ लगी रहती है, मैं तो सुल्तान हूँ यहाँ का, मैं तो कोई नहीं आता मेरे पास। तो इसने एक दिन खाना जंगी का ऐलान कर दिया और बहुत मारकाट हुई। तो उसमें तमाम लखनवती के लोग यहाँ से चले गए। अब वो संत भी जाने लगे, लेकिन यहाँ के लोगों ने कहा कि ठीक है, मुसीबतें आती हैं जाती हैं, हमको ये चंदेरी नहीं छोड़ना चाहिए। और उनके जो पीर मुर्शिद थे उन्होंने भी ये कहा कि आप चंदेरी रहो। तो 1304 के बाद में चूँकि बंगाल से लोग आ गए थे, तो उनके जो दस्तकार थे उनका एक यहाँ पर उन्होंने इंडस्ट्री शुरू की, जिसको हम कॉटेज इंडस्ट्री या गृह उद्योग कहते हैं। तो शुरू किया, तो वहाँ से फोर्टीन सेंचुरी से हमको ये यहाँ पर कपड़ा बनना शुरू हो गया। लेकिन कपड़ा आम नहीं था ये, क्योंकि इसमें सोना चांदी की बड़ी नफासत के साथ बुनाई होती थी, और जब सोना चांदी आ रहा तो कीमत कीमत भी उसकी ज़्यादा होगी। तो ये सिर्फ ये ना राजशाही परिवार, राजघराने, नवाबों, बादशाहों और सुल्तानों, सब इनकी इनकी ज़रूरत को पूरा करते थे।
चौदहवीं सदी में दिल्ली सल्तनत टूटने के बाद यहाँ पर मालवा के सुल्तानों का राज रहा। आज चंदेरी में देखी जाने वाली ज़्यादातर आलीशान और ऐतिहासिक इमारतें इसी मालवा सल्तनत के समय की हैं।
तेरह सौ नब्बे में तुगलकों का थोड़ा सा डाउनफॉल शुरू हो रहा है। तो एक सिपह सालार को तुगलकों ने वहाँ से भेजा दिल्ली से कि जाकर चंदेरी का एरिया किसी और के कब्जे में आ गया होगा, उसका कोई रेफरेंस नहीं मिलता, या ये दिखाना चाहते हो कि आ, हम अभी पावरफुल हैं। तो एक सिपह सालार इस तरफ आया, चंदेरी को दोबारा अपने कब्जे में लिया और चंदेरी से बढ़ कर के आगे धार पहुंच गया। उसका नाम था दिलावर खान गौरी। तो जैसे ही नब्बे से और जब चौदह सौ की तरफ पहुंच गए हम, तो वहाँ दिल्ली में उनका डाउनफॉल हो गया।
किनका? तुगलकों का। इनका डाउनफॉल होना, ये जो सिपह सालार यहाँ आया जो, इसने देखा कि अब तो हम बहुत दूर हैं दिल्ली से, हम अपने आप को इंडिपेंडेंट कर सकते, स्वतंत्र कर सकते हैं। स्वतंत्र तो घोषित कर दिया और अपनी कैपिटल बना ली धार। तो चंदेरी और उसका धार का ये गवर्नर बन गए, वहाँ से बना के भेजे गए थे और इनने अब जा करके इंडिपेंडेंट कर दिया अपने आप को, लेकिन सिक्का अपना नहीं चलाया, क्योंकि अगर वो दोबारा जिंदा हो गए तो इनकी खबर ले लेंगे। तो ये जैसे ही दिलावर खान गौरी का इंतकाल हुआ तो उसका बेटा था होशंग शाह गौरी। होशंग शाह ने कहा कि मेरा बाप था उनका मानने वाला, मैं तो नहीं हूँ, मैं तो अपना, तो उसने उठाकर धार से कैपिटल ले गया मांडू। बस मांडू कैपिटल पहुंची और चंदेरी का फिर इस और उरूज पर आना शुरू हुआ। तो ये कहते हैं कि एक्चुअल में मालवा की सल्तनत की जो कैपिटल थी मांडू, उज्जैन भी रही, धार भी रही। जब मांडू शिफ्ट हो गई तो चंदेरी को इन्होंने नॉर्दर्न कैपिटल बना दिया। जब कभी उधर गुजरात से या साउथ से कोई इनको प्रॉब्लम्स होती थी तो ये खिसक कर इधर आ जाते थे। पंद्रहवीं सदी में तो ये मालवा की राजधानी की पंक्ति में बैठ गया और बड़ा इसका रहा वो। तो सबसे ज़्यादा मैं ये कह सकता हूँ चंदेरी में जो हेरिटेज प्रॉपर्टीज़ हैं वो जो बनाई गई हैं, दिल्ली के लोगों की तो एक दो चीज़ें हमको दिख दिखती हैं, लेकिन वो उतनी अब बची नहीं है। तो मालवा सल्तनत के आते ही इन्होंने इसको एज ए कैपिटल का दर्जा दे दिया। तो यहाँ पर सैकड़ों इमारतें बनना शुरू हुई। 1401 में यहाँ पर जो है ना जामा मस्जिद में एक शिलालेख लगा हुआ है। हालांकि वो गयासुद्दीन बलबन ने शुरू की थी कि ये जामा मस्जिद में शिलालेख लगा चौदह सौ एक का है। फिर कुछ मकबरे बन गए, शहरपनाह बन गया, पूरी सिटी वॉल बनाई। उसके बाद में तालाब बहुत सारे बनाए गए। फिर जब शहर बढ़ता जा रहा है तो ज़रूरत भी बढ़ती जा रही है। बारह सौ बावड़ियाँ हो गई यहाँ पर, इक्कीस तालाब हो गए हैं, महलात बन गए। तो हवेली तरह के जो महल हैं चंदेरी में लिखित तो मिलता है कि इकसठ महल थे यहाँ पर, सिक्सटी वन पैलेसेस थे। जब ज़रूरत के हिसाब से वो बढ़ाते जा रहे हैं।
कुछ समय तक चंदेरी चित्तौड़गढ़ के राणाओं के अधीन भी रहा। चंदेरी के इतिहास में स्वर्ण अक्षरों में नाम लिखा गया है वीर योद्धा मेदिनी राय का, जिन्होंने खंडवा की लड़ाई में बाबर के खिलाफ चित्तौड़ के राणा सांगा का साथ दिया था। खंडवा की लड़ाई में बाबर की जीत के कुछ ही समय बाद मुगल फौज ने चंदेरी पर बड़ा हमला कर उसे जीत लिया। तब से यहाँ पर मुगल शासन की शुरुआत हुई।
तो मेदिनी राय जो थे ना, वो महमूद खिलजी के दोस्त थे और ये धार में रहा करते थे। तो इनकी दोस्ती उस ज़माने के राजनीतिक लोगों को पसंद नहीं आई, क्योंकि इनका वर्चस्व देखा कि बढ़ता जा रहा है, महमूद खिलजी कुछ कम होता जा रहा है। तो उस ख़तरे को टालने के लिए महमूद खिलजी दोस्ती भी तोड़ना नहीं चाह रहे थे और उस लोगों की बातों को भी आ, दूर नहीं करना चाह रहे थे कि लोग कह रहे हैं, इशारा कर रहे हैं तो कुछ हो सकता है। तो उन्होंने उनको चंदेरी का गवर्नर बना के भेज दिया किसको? मैं इस मेदिनी राय को। जब यहाँ आ गए ये, तब भी लोगों को ये लगा कि नहीं, अब ये दूर हो गए हैं तो अब ये ऐसा ना हो कि ये पावर बढ़ाते बढ़ाते एक दिन जो है ना मालवा की सल्तनत को अपने कब्जे में ले लें। तो कहते हैं कि एक महमूद खिलजी एक दिन इनकी खबर लेने, जब इन्होंने अपने आप को यहाँ आकर इंडिपेंडेंट करने को किया, महमूद खिलजी अपनी सेना लेकर आ गए यहाँ। तो एक बड़ी ज़बरदस्त लड़ाई हुई। उसमें राणा सांगा इनके दोस्त थे किन के मेदिनी राय के। तो वो राणा सांगा अपनी सेना लेके यहाँ आ गए उनके मदद करने के लिए। तो जब ये लड़ाई हुई, महमूद खिलजी हार गए इसमें। इनका हारना हुआ, इनको गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार करके इनको ले जाया जा रहा था। इतने में राणा सांगा ने पूछा उनसे कि अब तुम तो गिरफ्तार होगा, तुमने तो ये बदतमीजी की यहाँ आकर के, अब ये बताओ कि तुम्हारे साथ क्या सलूक किया जाए, गिरफ्तार तो हो ही गए हो। तो महमूद खिलजी की तरफ से जवाब मिला, ये तारीख फरिश्ता में लिखा हुआ है, वो कहने लगे कि एक राजा दूसरे राजा के साथ क्या सलूक करता है, ये कहना था। तो उन्होंने अपनी बड़ी दरिया दिली दिखाते हुए राणा सांगा ने और अपने सैनिक में, सैनिक इनके सारे सैनिक मर गए थे, ग्यारह आदमी बचे थे, अपने सैनिकों में तीन हज़ार सैनिक दे के कहा कि आप मांडू वापस चले जाओ, अब चंदेरी तुम्हारे कब्जे में नहीं है, अब ये मेदिनी राय यहाँ के राजा होंगे, तुम यहाँ से हट जाओ यहाँ से। तो ये कि वहाँ लेके गए, वहाँ पर वो गुजरात के वालों ने उनको पकड़ के मार दिया। तो मैं महमूद जो, जो महमूद खिलजी से हटने के बाद में ये आकर के यहाँ के इंडिपेंडेंट राजा हो गए और ये चित्तौड़ के कब्जे में चला गया चंदेरी। तो मेदिनी राय यहाँ के ऐसे राजा हो गए। जब महमूद खिलजी के खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए इनकी सेना आई थी राणा सांगा की, तो अब जब ज़रूरत पड़ती तो ये भी इनको मदद करेंगे। उधर बाबर का आना हो गया, तो पानीपत में इब्राहिम लोदी को हरा दिया। तो खानुआ में जो लड़ाई हुई, उस लड़ाई में हमारे यहाँ की सेना भी थी, मेदिनी राय उसके वो कर रहे थे, अग्र थे उनके। तो जब लड़ाई हारने के बाद भी वापस आ गए ये लोग, राणा सांगा भी जख्मी होकर चले गए, बाबर के हौसले बढ़ गए। तो किसी ने कह दिया कि अब जो बचे हुए राजपूत हैं वो सारे इकट्ठे हो रहे हैं कहाँ पर? चंदेरी में। अगर तुमको दिल्ली या आगरा में अपनी सल्तनत के पाया तख्त को जमाना है तो चंदेरी और जीतना पड़ेगा, वरना तो वो बाबर यहाँ भी आ गया। तो बाबर जब आया ना तो शहर बहुत बड़ा है, शहर छोटा नहीं है। बाबर के पास में दस बारह हज़ार कहते हैं सिर्फ सेना थी, हम हमारी सेना हार चुकी थी तो, तो हौसले थोड़े से कम थे। तो उसने आकर के लड़ाई को टालने की कोशिश की, कहते बाबर ने कि मैं लड़ाई नहीं लड़ा क्योंकि उसके पास तो कोई ये मदद करने वाला आएगा नहीं ना यहाँ। तो उसने कुछ इनको कुछ सजेस्ट किया कि आप एक काम करो कि मैं लड़ने आया हूँ लेकिन लड़ाई टल सकती है, लेकिन इसमें यह है कि या तो चंदेरी छोड़ दो तो मैं एक शमशाबाद शहर है वो दे देता हूँ, या फिर मेरे सबॉर्डिनेट बन जाओ तो जो टैक्सेस हम तय करते हैं वो तो मैं देते रहना। तो ये राजपूत हमारे माने नहीं, क्योंकि एक, एक इन्वेडर के सामने अपना नतमस्तक होना ही है, नहीं माने।
आदि जब उसको जब पत्र आया, उसका जवाब नहीं मिला, तो हिंदुस्तान में कैनन टैंकर्स, तोपखाना और बारूद लेके आया था बाबर। तो वो शहर में ना आकर के कहते हैं कि एक बहजत खां तालाब था, उसके किनारे आकर के उसने अपनी पूरा सेटअप जमा लिया और इंतज़ार करता रहा जवाब आए। जब नहीं आया तो उनने एक पहाड़ी कटवा करके अपनी तुराएँ बना करके और कैनन टैंकर्स को किले के ऊपर लेकर आ गया। और आकर के अब यहाँ पर इन्होंने देखा कि हमारे पास में इतना असला नहीं है, इसके खिलाफ लड़ें। तो चूंकि हमारी सेना ऊपर थी और दुश्मन की सेना नीचे थी, तो इनके पास में सबसे अच्छा चांस था कि पत्थर का इस्तेमाल करो। तो बाबर लिखता है तुज़ुक बाबरी में कि मेरी एक टुकड़ी को पत्थर और मशालें पटक पटक के मार दिया गया, क्योंकि ऊपर ही नहीं आ पाई, तो ऊपर से पत्थर पटक रहे हैं तो वो तो बम का काम कर रहा है। इसने तोपें चलाई तो असर नहीं की, तो पहाड़ में क्या असर करेगी। तो इसके हौसले टूटने लगे बाबर के। फिर जब उसने, चूंकि किला पाँच किलोमीटर की परिधि में बैठा हुआ है, तो किसी जगह से उन्होंने रस्सियाँ डाल डाल के आए, जब उन्होंने देखा कि अब सेना के सामने हम पहुंच गए हैं, और तो इन्होंने यहाँ जौहर कर लिया। और जौहर करने के बाद में जो आखिरी लड़ाई थी उसमें लड़कर सारे राजपूतों ने अपने वतन के ऊपर जान कुर्बान कर दी और उसमें सब खत्म हो गया।
मुगल काल में एक समृद्ध चंदेरी का विवरण हमें अबुल फजल के ऐन अकबरी में मिलता है।
अकबर के ज़माने में एक ओरछा जगह थी जहाँ पर बुंदेलाओं का अपना वो था, कैपिटल थी वो, और उसमें जो है ना मधुकर शाह करके एक जो है ना वहाँ के राजा थे, उनका एक बेटा था, इसका नाम था राम शाह। उन्होंने चंदेरी को अपने कब्जे में ले लिया था। मुगलों की ये पॉलिसी रही कि जिस रिमोट एरिया में तुम नहीं पहुंच पा रहे हो तो बेहतर है कि वहाँ के लोगों से हाथ मिला करके और अपना टैक्स लेते रहो, तुम भी सुखी वो भी सुखी। तो इन्होंने मालवा में अकबर के ज़माने में एक सरकार का दर्जा चंदेरी को दिया गया और यहाँ पर बुंदेला जो वहाँ के थे ओरछा के, उनका एक अपना एक सबऑर्डिनेट ढाल दिया। अबू फजल ने चंदेरी के बारे में आईने अकबरी में बड़ा काफ़ी अच्छा लिखा है। अब ये बिल्कुल डिटेल लिख रहा है, हालांकि बाबर भी लिख रहा है किस तरह का शहर है ये, <clears throat> कैसे मकान हैं, अमीर लोगों के कैसे मकान हैं, गरीब के कैसे हैं, मिडिल वाले लोगों के कैसे मकान हैं, कैसे जाली अमीरों की उसमें जो है बालकनी में कैसे जालियाँ दिखती हैं और कैसे झरोखे बने हुए हैं। तो जब अकबर के ज़माने में आ, आ, जो उनका जो लेखक थे आईन अकबरी में उसने लिखा कि दौरे अकबरी के बड़े शहरों में शुमार है इसका चंदेरी का, जिसमें चौदह हज़ार पत्थर के मकान हैं, तीन सौ चौरासी बाज़ार हैं, तीन सौ साठ मुसाफिर खाने कैरावन सराय हैं, इकसठ महल हैं जिसमें उमरा और सल्तनत क़याम करते हैं, बारह सौ बावड़ियाँ हैं, बारह सौ ग्यारह मस्जिदें हैं और और तमाम चीज़ें जो छोटी बड़ी हैं। तो ये लिख रहे हैं कि हिंदुस्तान के बड़े शहर, फिर उसमें ये भी लिख रहे हैं वो कि ये इस शहर की जो सालाना आमदनी है वो और शहरों से ज़्यादा अच्छी है और यहाँ की कितनी सेना रहती है, इसमें पाँच हज़ार घुड़सवार सैनिक हैं, नब्बे हाथी हैं इस यहाँ की सेना में, जो वक्तन फ़वक्तन जो है ना जब कभी लड़ाई की ज़रूरत होती है ना तो ये अकबर की साथ में वो चले जाते हैं वहाँ पर। तो इस तरह से अकबर के ज़माने से फिर ये बुंदेलों के पास गया, लेकिन वही आउटपोस्ट रहा दिल्ली का ही।
सत्रहवीं शताब्दी से लेकर उन्नीसवीं शताब्दी तक यहाँ पर बुंदेला राजाओं का राज रहा। उसके बाद यहाँ आए ग्वालियर के सिंधिया और फिर अंग्रेज़। बहुत कम लोग जानते हैं कि अठारह सौ सत्तावन में चंदेरी में भी अंग्रेज़ों के खिलाफ बड़ा विद्रोह हुआ, जिसके बाद अंग्रेज़ों ने चंदेरी को ग्वालियर रियासत को दे दिया।
हमारे यहाँ बुंदेलों का एक्चुअल में डाउनफॉल शुरू हो गया नाइनटीन सेंचुरी के शुरू होते ही। एक मोर मोर प्रहलाद करके, मोर प्रहलाद करके एक, एक यहाँ के बुंदेलाओं के एक वो थे राजा। जब उन्होंने उनका डाउनफॉल हुआ तो जॉन बैप्टिस्ट फिलोज करके एक ग्वालियर का एक इनका सिपह सालार था सिंधियाज का। सो एटीन एटीन अठारह सौ अठारह में चंदेरी पे हमला करके ये पूरा इलाका उसने अपने कब्जे में ले लिया और ये अपना अपने यहाँ का वो बनकर बैठ गए जॉन बैप्टिस्ट फिलोज। लेकिन ये ज़्यादा दिन नहीं चले क्योंकि बुंदेला लोग यहाँ के लोकल के थे, तो फिर उन्होंने दोबारा से राहतगढ़ के एक जना बखत वली शाह थे, मर्दन सिंह जी थे, इन्होंने मिल करके फिर इसको अपने कब्जे में ले लिया। लेकिन ये भी ज़्यादा नहीं चले, फिर सिंधिया की तरफ से और फिर वो अंग्रेज़ों का दौर दौर आ गया। तो अंग्रेज़ों ने जब रानी लक्ष्मीबाई को हराने जा रहे हैं ना, तो इन्होंने चंदेरी को पहले कब्जे में लिया। हैमिल्टन जबलपुर से अपनी सेना भेज रहा है झांसी के लिए, चंदेरी पीछे पड़ गया। तो हमारे राजा को जिंदा पकड़ लिया गया। बहुत बड़ी इस फोर्ट के ऊपर लड़ाई हुई जिसमें जनरल कीटिंग जो था ना और हीरोज, जनरल कीटिंग सख्त जख्मी हुआ और उसमें कुछ अंग्रेज़ मारे गए, बाईस अंग्रेज़ मारने के मरने का पता लगता है। और हमारे यहाँ के जो हैं वो तो शांत हुई। तो वो इसमें जो है ना, ये जब ये हमारे राजा पकड़े गए तो ये चला गया किसके पास में, अंग्रेज़ों के पास। अंग्रेज़ों के पास में ये एटीन सिक्सटी वन तक रहा या एटीन सिक्सटी तक रहा। और फिर एक पनिहार एक जगह है ग्वालियर में, वहाँ बैठ के सिंधिया और अंग्रेज़ों के बीच में संधि हुई कि नदी के उस तरफ का हिस्सा अंग्रेज़ों के पास रहेगा, लेकिन ये हिस्सा हम आपको नहीं देंगे, ये हिस्सा हमारे पास रहेगा। तो उस संधि में चंदेरी यानी ग्वालियर प्रिंसली स्टेट का हिस्सा बन गया। और जैसे ही उनका हिस्सा बना तो ये जो यहाँ का इंडस्ट्री जो डाउनफॉल हो गया था, हालांकि चंदेरी अब हाईवे से हट गया क्योंकि अंग्रेज़ों ने अपने हाईवे एक बॉम्बे के लिए निकाल दिया वहाँ से, आगरा से, एक उधर से झांसी ग्वालियर होकर के इधर लखनऊ दोनों जबलपुर चला गया। तो चंदेरी जो ऑन रूट था वो ऑफ रूट हो गया, तो लोग वैसे भी निकल गए यहाँ से। अंग्रेज़ों ने बहुत ज़बरदस्त हमले किए तो उसमें भी लोग बहुत नुकसान हुआ तो छोड़ के जाने लगे लोग। फिर ट्रेड रूट से हट गया तो लोग जाने लगे। अब ये इंडस्ट्री को बचाना भी ज़रूरी था और लोग ये इस शहर को खंडर होने से ही बचाना ज़रूरी, तो सिंधिया लोगों ने अपने हाथ में लिया। तो यहाँ पर जो है ना बुनकरों के साथ में जितने भी ये यहाँ के मोन्यूमेंट्स थे जो नज़र आ रहे थे, जो ठीक ठाक कंडीशन में थे, उनको अच्छा रखा जाए। तो एक एम बी गर्दे करके उनके आर्कियोलॉजिस्ट थे, सुपरिंटेंडेंट, उन्होंने उसकी लिस्टिंग की और उस पर काम लगा करके इन इन प्रॉपर्टी को इसको बचाया। और जो डूबता हुआ हमारा चंदेरी का कारोबार था, जिससे चंदेरी आज जानी जाती है, आज history इतिहास के बारे में नहीं जानी जाती, हर दस फैमिली में से आठ लोग चंदेरी को चंदेरी साड़ी, चंदेरी फैब्रिक के नाम से जानते हैं। तो इन्होंने जो अपने कब्जे में लिया तो उन सारे बुनकरों को फिर धीरे धीरे करके कुछ मदद देते रहे, कुछ उनके फैब्रिक को जो जिन जिन राजशाही परिवारों डाउन फॉलोअर था फिर भी वहाँ तक पहुँचाते रहे, चाहे वो होलकर हों या पेशवा हों या सिंधिया हों या गायकवाड़ हों, इन सब के तरफ जो है ना यहाँ का कुछ ना कुछ कपड़ा बनवा कर उन तक, क्योंकि ये मराठा थे, जहाँ इनके ताल्लुकात थे, चंदेरी की इंडस्ट्री बचाने की इन, इनकी तरफ अपना फैब्रिक जाता रहा। लेकिन फैब्रिक उस ज़माने में शाही अंदाज का था। एक दिन आ रहा है कि शाही सारे आ, जो सैकड़ों हमारी जो प्रिंसली स्टेट है वो धीरे धीरे ख़त्म हो रहे थे, तब फिर ख़तरे में आ गई। तो फिर उन्होंने सिंधियाज ने क्या किया कि एक यहाँ पर एक अंग्रेज़ी अंदाज का एक ट्रेनिंग सेंटर खोला ताकि एक कपड़ा ऐसा इंट्रोड्यूस हो जो आम लोगों तक पहुँच जाए और ये इंडस्ट्री डूबने से बच जाए। तो उन्होंने एक ट्रेनिंग सेंटर खोला नाइनटीन ओ नाइनटीन ओ नाइन में, जो आज भी रनिंग में है, और उसमें ट्रेनिंग दी कि आप अब ये वाला कपड़ा बनाओ ताकि आम आदमी के हाथ जाए।
पिछले तीन दशकों से चंदेरी फिर से समृद्धि की तरफ बढ़ रहा है। यहाँ के कपड़े की मांग आज देश विदेश में है।
चंदेरी में करीब साढ़े चार हज़ार करघे शहर के अंदर काम कर रहे हैं। ऑर्डर आता है कभी तो कभी बढ़ जाते हैं, कभी ऑर्डर कम हो जाता है तो कम हो जाते हैं, लेकिन चार हज़ार के फोर थाउजेंड के मोरलेस तो करके यहाँ काम करते हैं। और ये मैं कह सकता हूँ कि मैंने किताबें लिखी है, मैंने history बुनकर की भी लिखी है, मैंने history शहर की भी लिखी है, मैंने history प्री history भी लिखी है, तो साड़ी की भी लिखी है। तो इससे मेरे को ये पता लग रहा है कि आज तक के हमको जितने भी रेफरेंसेस मिले हैं, जितने करके आज इस शहर में काम कर रहे हैं, इतना हैंडलूम इंडस्ट्री में चंदेरी में कभी भी इतना काम नहीं किया। आज हमारे पास जो हम जो कपड़े बनाते हैं हैंडलूम में या करघे पर, उसमें चांदी सोने के तार तो नहीं होते हैं, लेकिन उसका टेक्सचर जो है ना, आज भी हमने जो विरासत ही हमारी वीविंग चली आ रही है, उसमें हमने किसी भी तरह का कंप्रोमाइज़ नहीं किया। सिंथेटिक नहीं आया, बिल्कुल एक इंच धागा नहीं आया यहाँ पर, और इसमें मशीन इन्वॉल्व नहीं हुई, जिसकी वजह से आज हमारा शहर आज भी है ना वो है। और हम बड़े खुश हैं कि हम नए ज़माने की दौड़ में शामिल ज़रूर हैं, लेकिन हमने अपनी विरासत को भी बचा रखा है। और उससे ये भी खुशी हमको मिलती है कि आज चंदेरी हमारा, भले वो हम आ, इस हैसियत से नहीं जाना जाता हो कि ये ऐतिहासिक शहर था, ये था, लेकिन हिंदुस्तान, हिंदुस्तान से बाहर कभी-कभी हमारी एग्जीबिशन मिलानो में लग रही है, जर्मनी में, इटली में लग रही है, कभी-कभी हमारे यूएई में लग रही है। मैं खुद भी है ना मलेशिया, इंडोनेशिया और बांग्लादेश अपने चंदेरी का बड़े शान और शौकत के साथ अपना घर, मेरा फैब्रिक, मेरा वस्त्र हिंदुस्तान से बाहर बिकने जा रहा है, तो हम लोग बाहर अपने एग्जीबिशन में दिखाते हैं और लोगों को बहुत खूब पसंद भी करते हैं। तो यहाँ का बुनकर जो है ना इस मामले में बड़ा खुशहाल है। फिर भी बड़े-बड़े शहरों में नकली अभी बेच देते हैं लोग चंदेरी के नाम से, लेकिन हमारा शहर तो इसमें अपनी चीज़ को बचाए रखे है।
आशा है कि चंदेरी एक ऐतिहासिक पर्यटन क्षेत्र के तौर पर पहचाना जाएगा और यहाँ की साड़ियों की तरह यहाँ की ऐतिहासिक धरोहर भी दुनिया भर में सराही जाएगी।